Vindhya क्षेत्र में पाए जाने वाले वन भारत के सबसे बड़े प्रकार के वन हैं, जिसे उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन कहते हैं और जिसका हिस्सा भारत के वनों में चौसठ प्रतिशत है। बांधवगढ़, पन्ना और रणथंभौर भारत के तीन बाघ अभयारण्य विंध्य क्षेत्र में स्थित है। उन्नीस सौ अठानवे के साइंस पत्रिका में छपे एक अनुसंधान में विंध्य के पत्थरों में पाए गए जीवाश्मों को विश्व के सबसे प्राचीन बहुकोशिकीय जीवाश्म होने का दावा किया गया है। इस फिल्म को बनाने में मेरे प्रेरणा स्रोत हमारा राष्ट्रगीत विंध्य की महत्ता को प्रतिबिंबित करता एवं मेरे हाल के कुछ कटु अनुभव इस पर्वतीय श्रृंखला के साथ। यह फिल्म मिर्जापुर के विंध्य के जंगलों की वो कहानी है जिसे मैंने देखा और महसूस किया है, और इस फिल्म के माध्यम से उन सभी लोगों को दिखाना चाहता हूं जो पर्यावरण और अपने देश से जुड़ाव रखते हैं। मध्य भारत में फैली छोटी व मध्यम ऊंचाई की कई पर्वत श्रृंखलाएं हैं जिन्हें हम विंध्य क्षेत्र के नाम से जानते हैं। यह भारत के पश्चिमी राज्य राजस्थान, गुजरात से मध्य प्रदेश के दक्षिणी हिस्सों तक ग्यारह सौ किलोमीटर में फैली हुई है। विंध्य क्षेत्र की शुरुआत उत्तर प्रदेश के सोनभद्र व मिर्जापुर जिलों से होती है। बरकछा मिर्जापुर का वो गांव है जहां से विंध्य की पहाड़ियां शुरू होती है और इससे पांच किलोमीटर आगे है मरिहान। तहसील मरिहान में कुल पैंतालीस ग्राम पंचायतें हैं तथा तीस हजार से भी अधिक परिवार यहाँ निवास करते हैं। मरिहान के जंगलों को वन विभाग का संरक्षण मिला हुआ है, कारण यहाँ पाए जाने वाले दुर्लभ औषधीय गुण वाले पौधे और जानवर है जो कभी यहाँ बहुतायत में पाए जाते थे पर अब लगभग विलुप्त होने के कगार पर पहुंच चुके हैं। हालांकि नीलगाय और लोमड़ी के अलावा कोई जानवर यहाँ नजर नहीं आता, पर यहाँ गांव वालों पर कभी कभार होने वाले हमलों से कयास लगाया जा सकता है कि भालू, तेंदुए, लकड़बग्घे जैसे जानवर अभी भी मरिहान के जंगलों में मौजूद है।
यही रगड़ा है। उस जगह में आया था, उसमें आया था, इसमें यहाँ पर पानी नहीं था, सिंचाई पानी था, तो यहाँ यहाँ पर आया।
खोजबीन के दौरान जंगलों में इन जानवरों की मौजूदगी के साक्ष्य प्रमाण नहीं मिलने पर मैंने मरिहान में कुछ गांव वालों से पूछताछ की।
पहले सामर रहे थे,
गाय जौन हरनी होती है, चिकरा वो रहते हैं, खरगोश रहते हैं, लोमड़ी रहती हैं, सियार रहते हैं, भालू रहते हैं।
इस जंगल में तो सिर्फ हिरन और भालू दो ही जानवर देखे हैं आँख से, और उससे ज्यादा खतरनाक जानवर सुनाई दिए लेकिन देखे नहीं आँख से।
यहाँ के जंगलों की विशेषता सिर्फ जानवर ही नहीं है, बल्कि यहाँ पाए जाने वाले कई वृक्ष प्राचीन आयुर्वेदिक दवाइयों के लिहाज से भी काफी महत्वपूर्ण है, जिन्हें सरकार कई तरह के योजनाओं तथा वृक्षारोपण कार्यक्रमों द्वारा संरक्षित करने के लिए पूरी कोशिश कर रही है।
भारत की जो विंध्य रेंज है ये बहुत प्राकृतिक संपदा से भरी हुई है और इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा है पौधों की। पौधों की डाइवर्सिटी इसलिए ज़्यादा है कि Vindhyan रेंज दो जोन्स को जोड़ता है, जो नॉर्थ ईस्ट का बहुत रिच डाइवर्सिटी जोन है और साउथ इंडिया का जो डाइवर्सिटी जोन है। ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट जो Vindhyan रेंज में मिलते हैं उसमें बहुत बड़ी बात है कि यहाँ पे बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो कि मेडिसिनल यूज के हैं। साथ में हमारे पास वहाँ पे इस तरह के भी पेड़ हैं जिनका कि टिम्बर यूज है और तेंदू बहुत ज्यादा संख्या में मिलता है। अकेसिया कैटेची जो खैर का पेड़ है उसकी बहुत ज्यादा बहुतायत है और साल फॉरेस्ट जहाँ जहाँ पे भी मॉइस्ट हैं वहाँ पे साल फॉरेस्ट मोस्टली मिलते हैं। तो इकोनॉमी के दृष्टि से ये फॉरेस्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट है।
लेकिन विकास में आए तेजी और बढ़ती जनसंख्या के कारण यहाँ के जंगल अब अपने क्षमता से कई गुना ज्यादा दबाव झेल रहे हैं।
धीरे धीरे यहाँ पे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज की वजह से ड्राई ट्रॉपिकल फॉरेस्ट कम होते जा रहे हैं। ये पच्चीस तीस सालों से बहुत बड़ा लैंड यूज चेंज आया है यहाँ पे और इसकी वजह से जंगल पे बहुत ज्यादा प्रेशर हुआ है।
मार्च दो हज़ार ग्यारह हमने मणिहान के पांच गांवों में जाकर गांव वालों के रहन सहन और जंगलों पर दबाव का एक सर्वेक्षण किया। जो तथ्य सामने आए वे वाकई चौंका देने वाले थे। तिरानवे प्रतिशत घरों में खाना पकाने के लिए लकड़ी का इस्तेमाल होता है। इनमें से अट्ठासी प्रतिशत लकड़ी के लिए जंगलों पर निर्भर है। एक परिवार में प्रतिदिन सात किलोग्राम लकड़ी की खपत होती है, जिसके हिसाब से मणिहान में प्रतिदिन डेढ़ सौ टन लकड़ी जंगल से काटे जा रहे हैं।
खेती बाड़ी यहाँ के लोगों का मुख्य रोजगार का साधन है, पर सिंचाई के लिए जल की कमी के चलते यहाँ खेतों में भी पर्याप्त उपज नहीं हो पाती, जिस वजह से यहाँ के लोगों का जीवन स्तर बहुत ही निम्न है। यहाँ का मौसम उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती होने की वजह से साल में तीन महीने ही बारिश होती है। पहाड़ी भूमि के साथ साथ वर्षा जल के ठहरने के जगह में कमी की वजह से गांव वालों को पानी के लिए बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ता है।
अधिकतर यहाँ पे जो खेती होती है वो किसी तरह हो जाती है। यहाँ पे संसाधन बहुत ही न्यून स्तर के हैं। जो खेती की स्थिति है काफी चिंताजनक है, क्योंकि यहाँ पर अधिकतर खेती वर्षा आधारित होती है। बरसात में पानी आता है, किसान भाई खेती करते हैं। हालांकि यहाँ की औसत वर्षा जो है ग्यारह सौ मिलीमीटर है, काफी ठीक मात्रा में है, लेकिन यहाँ पर पानी को एकत्रित नहीं किया जा सकता। ऊबड़ खाबड़ है, अंडुलेटिंग लैंड है यहाँ की। अगर यहाँ के वर्षा जल को संचित किया जाए तो बहुतायत मात्रा में पानी को संचित किया जा सकता है। बहुत सारी बंधियां यहाँ पर आसानी से बन सकती है, जिसका प्रयोग किसान उसको ऑफ सीजन में कर सकते हैं।
बारिश अच्छी होती है, लेकिन जब तक बारिश होती है तभी तक यहाँ पे पानी रहता है। पानी कोई रुकावट का कोई व्यवस्थित नहीं है। और जैसे हम लोग का नहर भी है तो नहर कितना है कि हम लोग के पास वैसा नहर भी नहीं आता है। बहुत जब तक बारिश होगा जब तक उसमें पानी रहेगा, एक दो महीना नहर आती है। लोग कोई वैसा खेती कर नहीं पाते हैं। यही अकाई मकाई जुनरी फुनरी और निनुआ तुरई का भी है वो लगा देते हैं। और धान धान भी होता है, बहुत कम होता है, पानी की सिर्फ व्यवस्था नहीं है हम लोग के पास है। और गेहूं भी नहीं होता, एकदम गेहूं नहीं होता यहाँ पे।
जिस दिन पानी हो जाएगा उस दिन आजादी मिल जाएगा, साग सब्जी वगैरह हर चीज होगा। तो उसी में मनई लगते रहेंगे तो जंगल काटने से क्या फायदा मिलेगा।
जंगल से लाए गए लकड़ी का इस्तेमाल मुख्य रूप से खाना पकाने के लिए ही होता है।
हम लोग सुबह छह बजे जाते हैं, आते हैं शाम को सात बजे ले। जंगल हम लोग के घर से बहुत दूर है, आठ नौ किलोमीटर के दूर है। जंगल में लकड़ी भी नहीं है, थोड़ा बहुत लकड़ी लेके दो तीन दिन के लिए, जैसे एक दिन जाते हैं दो तीन दिन की लकड़ी मिल जाता है। खाना पकाने में मतलब के बहुत तकलीफ होती है। जैसे यहाँ घर से लाए चूल्हे में डालें तो यहाँ औरत लोग भी बनाते हैं, उन लोग को भी तकलीफ होती है। कहीं आँख की आँख में धुआं लगता है तो कहीं खांसी आ जाती है धुएं को वजह से, तो ज्यादा तकलीफ होता है।
लकड़ी से निकलने वाले धुएं ने इनके स्वास्थ्य पर भी असर डाला है।
हमारे आंकड़े बताते हैं कि जिन घरों में खाना पकाने के लिए लकड़ी का इस्तेमाल होता है, वहां पचास प्रतिशत औरतों ने सिरदर्द और पच्चीस प्रतिशत औरतों ने सीने में दर्द की शिकायत की।
हम लोग लकड़ी जाए के चूल्ह पर खाना बने और कढ़ाई भी जरे, तावा भी जरे और उसमें साग, आँखी में दर्द, पानी गिर रहा।
जो हमारे किसान भाई सुबह छह बजे से लेकर शाम सात बजे तक जंगल में लकड़ी काटने के लिए अपना बहुमूल्य समय देते हैं, यदि वो अपने बहुमूल्य समय को दूसरे रोजगार में लगाएं तो उससे कई गुना अधिक इनकम प्राप्त हो सकती है।
जैसे कि काम धंधा दूसरा करें, हम लोग को दो सौ डेढ़ सौ को मजदूरी है और उसमें डेढ़ सौ दो सौ का गैस वगैरह जैसे आ जाएगा या कोई भी व्यवस्था वैसा हो जाएगा तो हम लोग दो सौ डेढ़ सौ में तो कम से कम महीना भर खाना बनाएंगे एक घर का।
पर जंगल में भी लकड़ी को बढ़ने में समय लगता है और जब जंगलों की कटाई उसके बढ़ने की रफ्तार से बढ़ जाती है तो जंगल गायब होने लगते हैं और अब तक जंगल से मिलने वाले उत्पाद भी हमेशा के लिए बंद हो जाते हैं। मड़िहान के कई जंगल अब खत्म हो चुके हैं। जो बचे हैं उनमें बड़े वृक्ष अब गायब हो चुके हैं। जंगलों के खत्म होने के साथ साथ यहाँ के मौसम और निवासियों पर भी इसका असर देखने को मिला है।
जैसे जंगल हम लोग जाते हैं, जंगल तो धीरे धीरे खत्म हो जा रहा है। हम लोग और दूरिये जाते हैं, बीस किलोमीटर तक दूर जाते हैं। इसके बाद जो जितना हम लोग जंगल करते हैं उतना हम लोग का मतलब तो प्रॉफिट नहीं पड़ता है। लकड़ी उकड़ी जैसे पाते हैं नहीं, थोड़ा बहुत लकड़ी पाते हैं तो।
पेड़ पौधों के जो है न रहने से सिंचाई पर भी असर पड़ रहा है क्षेत्र में। वर्षा जो दो हज़ार तीन के बाद से क्रमशः धीरे धीरे कम होना शुरू और आज मतलब वर्ष दो हज़ार दस अब तक तीन सौ दस मिलीमीटर मात्र बरसात हुई, जिसके वजह से धान की रोपाई नहीं हो पाई।
गवर्नमेंट एजेंसी एनालिसिस करती है फॉरेस्ट का कि वो नेट कवर बढ़ रहा है या घट रहा है। एज ए इकोलॉजिस्ट मैं ये कहना चाहूंगा कि नेट कवर से ज्यादा इम्पोर्टेंट होता है कि फॉरेस्ट की हेल्थ कैसी है इन टर्म्स ऑफ वो डिग्रेडेशन, इन टर्म्स ऑफ उसमें जो फ्रेगमेंटेशन। विंध्य के जंगलों में पेड़ कटने से या पेड़ों की संख्या कम होने के बाद एक और बहुत बड़ा क्वालिटेटिव चेंज आया है, फॉरेस्ट डिग्रेडेशन और फ्रेगमेंटेशन। फॉरेस्ट पे प्रेशर बहुत हुआ और फॉरेस्ट पे जो प्रेशर होता है, जो एक इंटैक्ट जंगल हजारों हेक्टेयर का था वो छोटे छोटे टुकड़ों में बन बढ़ जाता है। जहां जहां पे भी हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन हो रहे हैं Vindhyan में, वहां पे एक बहुत बड़ी समस्या आ रही है इन्वेसिव स्पीसीज की। पूरे फॉरेस्ट में लेंटाना भरता जा रहा है और लेंटाना इन्वेसिव स्पीसीज है। पहले थोड़े बहुत दिखाई देते थे पौधे, अब तो पूरा ग्राउंड वेजिटेशन जो है इन फॉरेस्ट का लेंटाना से भर गया है। तो वहाँ पे और किसी भी प्रजाति के पौधे उग नहीं पाते हैं, चाहे वो घास हो, चाहे वो फोर्ब्स हो, चाहे वो ट्री के सीडलिंग। ग्राउंड वेजिटेशन में जो कुछ भी आ, हमारे ग्रेजर्स के लिए ग्रासेस थी या फोर्ब्स थे वो धीरे धीरे कम हो गए। डियर पॉपुलेशन को मेंटेन करना बड़ा मुश्किल हो जा रहा है। जब डियर पॉपुलेशन मेंटेन नहीं हो पा रही है तो वहाँ पे टाइगर्स पे प्रेशर आ रहा है। तो एक पूरा फूड चेन पे एक बार अगर फॉरेस्ट डिग्रेड हुआ, फ्रेगमेंटेशन हुआ, इन्वेसिव स्पीसीज आ गई, तो पूरा फूड चेन में कैस्केडिंग इफेक्ट जिसको बोलते हैं वो कैस्केडिंग इफेक्ट आता है।
पिछले कुछ सालों में बंदूसी।